नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, Himalaya Edu Hub के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार से हम CET graduation में 60 दिनों के अंदर बहुत ही अच्छा स्कोर हासिल कर पाएं। साथ साथ में यह वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए बहुत ही यूजफुल रहेगा जो सोच रहे हैं 300 में से 300 अंक हम किस प्रकार से प्राप्त करें, इस एग्जाम में राजस्थान में हम किस प्रकार से टॉप करें। दोस्तों यह वीडियो आप जरूर ध्यान से देखिए, एंड तक देखिए। मैं एक एक बात आपको एकदम ग्राउंड लेवल की बात बताऊंगा। जैसे सबसे पहली बात मैं आपके सामने यही रखूंगा कि आपने अभी तक जो चीजें भी पढ़ी हैं, चाहे आपका सोर्स कोई भी हो, अभी तक आपने जो कुछ भी पढ़ा है कोई मायने नहीं रखता आपने कैसी किताब पढ़ी है, आपने कैसे नोट्स पढ़े हैं, कहां से नोट्स पढ़े हैं, कहां से कोई बुक पढ़ी है। लेकिन इतना मुझे पता है कि राजस्थान में चाहे कोई भी बुक हो, चाहे कोई भी नोट्स हो, कोई भी सोर्स हो, चाहे जो स्टडी मटेरियल होता है एक टेस्ट सीरीज को छोड़ के, मैं टेस्ट सीरीज को यहां इंक्लूड नहीं कर रहा, मैं यहां पे इंक्लूड कर रहा हूं सिर्फ बुक्स को और नोट्स को। आप कहीं से भी ले आओ, किसी भी शॉप से ले आओ, अगर इनमें कोई डिफरेंस मिलेगा तो 5 से 7% का ही डिफरेंस मिलता है। इसके अंदर अगर दो फैक्ट ज्यादा हैं ज्योग्राफी के अंदर, तो आपको इसके अंदर दो फैक्ट हिस्ट्री के अंदर ज्यादा मिल जाएंगे भाई। तो एक तो आपने अभी तक जो भी पढ़ा है, जो भी आपका सोर्स रहा है, आप उसी सोर्स को रिवाइज करें। आप अपना सोर्स चेंज ना करें, बिल्कुल भी सोर्स चेंज ना करें। अक्सर देखो ऐसा होता है, मैं सच्चाई बता रहा हूं आपको, अगर आपको बहुत ही अच्छा स्कोर करना है ना तो बोर्ड पे मैं कुछ पॉइंट्स लिखूंगा, इनको अच्छे से फॉलो कर लेना। सबसे पहले चीज, आप सोर्स बिल्कुल भी अपना चेंज ना करें, क्योंकि विद्यार्थी क्या करता है, उसके दोस्त वगैरह हैं वो कोई बुक लेके आते हैं, कोई नोट्स लेके आते हैं, उनका कवर पेज देख के और फिर यूं चक्कर में पड़ जाता है कि यार कवर बहुत सुंदर है, शायद पेपर बनाने वाले ने इसी बुक का इस्तेमाल किया होगा, बुक शॉप पे जब वो गया होगा तब उसको ये बड़ा पसंद आया होगा, शायद वो यही लेके आया होगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है। इस चक्कर में तुम अपने पैसे बर्बाद करते हो, पैसे बर्बाद करते हो, समय बर्बाद करते हो। एक बार आप एक चीज मेरे को सोच के सही सी बताओगे कमेंट सेक्शन के अंदर कि अभी तक आप लोग जितनी भी मार्केट से बुक्स खरीद के लाए हो, जितने भी नोट्स खरीद के लाए हो, क्या आपके पास कोई भी ऐसी एक बुक है जिसको आपने अभी तक पूरी पढ़ी हो, पूरी कंप्लीट की हो आपने? कोई नहीं पढ़ता। और सबसे बड़ी कमी यही है कि हम एक सोर्स पूरा होने से पहले ही उस सोर्स को छोड़ देते हैं और किसी दूसरी चीज पे डिपेंड हो जाते हैं, और उस पे भी अगर डिपेंड हो जाते हैं तो उसको भी हम कंटिन्यू नहीं रखते। उसके 15-20 पेज पढ़े, 30 पेज पढ़े, जब तक कोई तीसरा दोस्त एक नई बुक लेके आता है और फिर हम वह स्टार्ट कर देते हैं। यह सबसे बड़ी कमी है, सोर्स चेंज करना। तो आप एक तो अपना पढ़ाई का सोर्स बिल्कुल भी इसके अंदर चेंज नहीं करेंगे। रिवीजन करना है आपको, जो चीजें आपने पढ़ी हैं, जहां से आपने पढ़ी हैं, जो आपका सोर्स रहा है, आप उसको बार बार रिवाइज कीजिए।
देखो आप तीन चार बार आप उन चीजों को रिवाइज कर लोगे, तब आपको अगर कोई क्वेश्चन भी पूछेगा ना कि बताओ भाई ये महाराणा कुंभा के साहित्य के बारे में बातें कुछ बताओ हमें, अगर आपको नहीं भी पता होंगे, एग्जैक्ट फैक्ट आपको याद नहीं होंगे, तो आप इतना जरूर बता दोगे कि मेरी नोटबुक के उस वाले पेज पे ऊपर से सात लाइन छोड़ के आठवीं नौवीं लाइन के अंदर ये चीज लिखी है, लेकिन मैं कंफर्म हूं कि इधर वाले पेज पे लिखी हुई है, ऊपर से इतनी लाइन छोड़ के। ये कमाल होता है एक ही सोर्स को बार बार रिवाइज करने का। बाकी अगर मैं बुक्स की बात करूं तो चाहे आप मार्केट से कितनी भी बुक्स उठा के ले आओ और पुराने पेपर लेके आओ, उनके क्वेश्चंस उठाओ, वो क्वेश्चंस आपको यहां भी मिलेंगे, वो फैक्ट यहां भी मिलेंगे, यहां भी मिलेंगे, यहां भी मिलेंगे, नहीं तो इनमें से कहीं नहीं मिलेंगे। ऐसा जरूर हो सकता है कि इनमें से यदि किसी एक बुक में कोई एक क्वेश्चन मिल गया तो कोई दूसरा क्वेश्चन है वो आपको इसके अंदर नहीं मिलेगा और वो इसके अंदर मिल जाएगा। तो बात तो बराबर ही है। जिस बच्चे ने ये वाली बुक पढ़ के ये क्वेश्चन ठीक किया आपने, तो ये वाली पढ़ के ये क्वेश्चन ठीक कर लिया। इसलिए बच्चों आप सिर्फ और सिर्फ एक ही सोर्स पे डिपेंड रहो, आप हजार सोर्स मत ढूंढो। अगर आपने एक सोर्स के ऊपर अच्छे से अपनी पकड़ कर ली है तब आप किसी दूसरे सोर्स की तरफ जा सकते हैं, लेकिन जरूरी है कि आप एक सोर्स को अच्छे से रट लें, एक बुक को, किसी भी नोट्स को आप ढंग से तैयार कर लें। पहली बात तो थी अपनी रिवीजन की बात। I hope आप सभी को यह बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो प्यारे विद्यार्थियों, कृपया करके अपना ये नुकसान बिल्कुल ना करें, ना पैसों का नुकसान करें और ना समय का नुकसान करें, ना अपनी एनर्जी का नुकसान करें। पहली चीज रिवीजन, इसमें अपना सोर्स सिर्फ एक रहेगा, वन सोर्स। देखिए पहला रिवीजन हो गया। दूसरी चीज, जब एग्जाम निकट होती है, अभी मान लो साठ दिन बचे हुए हैं परीक्षा में, आप में से बहुत विद्यार्थी हैं जो तैयारी पहले से कर रहे हैं, कुछ विद्यार्थी ऐसे में जो अभी तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं। आपने मैराथन क्लासेस का नाम सुना होगा, बहुत ही ट्रेंड कर रही हैं क्लासेस, मैराथन क्लासेस। देखो मैराथन क्लासेस वाकई में अच्छी होती हैं, लेनी भी चाहिए, लेकिन मैराथन क्लासेस का एक बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट भी है जो शायद कभी भी आपको समझ नहीं आएगा। वो पता है क्या है? अधिकतर मैराथन क्लासेस जो मैंने स्वयं ने यूट्यूब पे देखी हैं, अधिकतर जो मैराथन क्लासेस हैं इनमें क्या होता है कि बहुत छोटे-छोटे क्वेश्चंस, बहुत ही छोटे-छोटे क्वेश्चंस, इस प्रकार के क्वेश्चंस जो आज के समय राजस्थान की किसी भी एग्जाम में नहीं पूछे जाते, बट आज से पच्चीस तीस साल पहले किसी भी एग्जाम में वो क्वेश्चंस पूछ लिए जाते थे। पहले उनका ट्रेंड था, भाई पहले पूछते थे राजस्थान का राज्य वृक्ष कौन सा है, राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है, आजकल पूछता है कोई? लेकिन मैराथन क्लासेस के अंदर ऐसे क्वेश्चंस करवाए जाते हैं और आप लोग आराम से लेटे लेटे अपना फोन हाथ में लेके वो मैराथन क्लासेस लेते रहते हो।
अब आपने वहां अपना नुकसान किया है। भाई आपको पहले से पता है ये चीजें, अरे कौन सा पुष्प है, कौन सा पशु है, कौन सा राज्य खेल है, कौन सा प्रतीक है, सब चीजें तो आपको पहले से ही पता है भाई। और मैराथन क्लास आपके सामने अगर कोई ऐसी क्लास आ जाती है जिसमें आप शुरू के चार पांच प्रश्न देखते हो, वो आपको चारों पांचों प्रश्न ही आपको नहीं आते हैं, फिर आप घबरा जाते हो, ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, ये क्या हुआ। जहां पे आपको सीखने की कोशिश करनी चाहिए वहां आप नहीं सीखते हो। ये विद्यार्थी की आजकल की प्रवृत्ति है, ये मैं सही बता रहा हूं आपको बात। जहां चीजें उसको ऐसे लगती है ना ये कि ये हार्ड चीजें हैं, वो चीजें वो नहीं पढ़ता, उन्हें वो जल्दी छोड़ देता है। और जिस विद्यार्थी ने इन चीजों में इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर दिया कि मैं जो मैराथन क्लास ले रहा हूं उस मैराथन क्लास का लेवल एक अलग लेवल है, यहाँ के क्वेश्चंस अलग हैं, मुझे हर क्वेश्चन के अंदर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिल रहा है। अगर आपने खुद के अंदर अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने की कोशिश की है तो यह मैराथन क्लास आपके लिए अति उपयोगी है। और अगर आप कोई ऐसी मैराथन क्लास अटेंड कर रहे हैं जहां बार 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 वही क्वेश्चन आ रहे हैं घूम घूम के, वही क्वेश्चन आ रहे हैं घूम घूम के, फिर क्या मतलब है, फिर आप अपना समय खराब कर रहे हैं, उसका तो कोई अर्थ ही नहीं निकला। आपको क्या करना है भाई, आपको अपना सिलेक्शन कंफर्म करवाना है, आपको नौकरी लेनी है, आपको अपना सिलेक्शन कंफर्म करवाना, आपको सिर्फ नौकरी लेनी है। इसलिए आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो तब एक ही औचित्य से किया करो, आपका लक्ष्य, आपका उद्देश्य एक ही होना चाहिए कि मुझे ये नौकरी लेनी है एनी हाउ, किसी भी प्रकार से। चलो आपने अपना लक्ष्य तो डिसाइड कर लिया। देखो दूसरी चीज मैं यहाँ पे मैं मैराथन जरूर लिखूंगा भाई, मैराथन क्लासेस मैं जरूर लिखूंगा आपके लिए। बस फर्क है तो इतना कि प्लीज आप जो मैराथन क्लास लेते हैं उसमें चाहे आपसे कोई, आपको कोई क्वेश्चन करवाया गया हो या फिर आपको किसी भी चीज के बारे में डिटेल से बताया गया हो, तो भाई आप अच्छे से उन चीजों को सिलेक्ट करें कि वाकई में ये हमारी एग्जाम के अकॉर्डिंग है कि नहीं है। मैंने आरएएस की ऐसी ऐसी मैराथन क्लासेस देखी हैं जिनमें आरएएस में पिछले जो पांच सात भर्तियां हुई हैं आरएएस की, उनसे रिलेवेंट ही कोई चीज नहीं करवाई जा रही। बड़ा सा थंबनेल बना के उसमें लगा दिया कि आरएएस मैराथन क्लासेज ये पढ़ डाला तो साठ नंबर बढ़ जाएंगे, इकसठ नंबर बढ़ जाएंगे, सत्तर नंबर बढ़ जाएंगे। और वो क्लास देखने के बाद फील यूं होता है कि साठ सत्तर नहीं नंबर तो सौ बढ़ जाए, पेपर ऐसा आ जाए तो। <laughs> लेकिन वहां से पेपर ही नहीं आता, वहां से कोई क्वेश्चन ही नहीं उठता। कैसे उठ जाए आप ही बताओ, राज्य के पशु पक्षी कहाँ कहाँ कौन पूछता आजकल ऐसे क्वेश्चन भाई। तो मैराथन क्लास लें, चेक करें, बेहतरीन मैराथन क्लासेस लें जो आपके लिए प्रोडक्टिव हो, बेहतरीन अर्थात गुणवत्तापूर्वक।
गुणवत्ता होनी चाहिए, आपका जो नॉलेज है वो इंक्रीज होना चाहिए। ये नहीं कि आपका जहाँ तक नॉलेज है आपका नॉलेज वहीं वहीं घूम रहा है, क्योंकि आप यहाँ चीजों को रिवाइज कर चुके हो, फिर आप दोबारा से अगर कोई ऐसी मैराथन क्लासेस ले रहे हो कि आपने जो कुछ पढ़ा है बस आप वही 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 घूम रहे हो, भाई वो चीजें तो आप रिवाइज कर चुके हो, तीन बार कर चुके हो, चार पांच कर, चार बार कर चुके हो, पांच बार कर चुके हो। अब आपको अगर विद्यार्थियों से थोड़ा सा और अधिक स्कोर करना है तब आपको ये स्टेप्स और फॉलो करने पड़ेंगे। जैसे आप मैराथन क्लासेस लेते हैं, मैराथन क्लासेस, और देखो सबसे बड़ा रामबाण ब्रह्मास्त्र आप इसे कह सकते हैं, PYQs, previous year questions. Previous year questions जिस विद्यार्थी ने मन लगा के कर लिए वो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा स्कोर करेगा, वाकई में बहुत अच्छा स्कोर करेगा। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने के साथ साथ में आप एक चीज और करेंगे, आपने जो मैटर पढ़ रखा है या तो आप कहीं से टेस्ट सीरीज दे रहे होंगे, अगर आप कहीं से टेस्ट सीरीज नहीं दे रहे हैं, अगर आप टेस्ट सीरीज देना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे आप फोन करके हमसे हमारी टेस्ट सीरीज ले सकते हैं। हमारी ऑफलाइन भी अवेलेबल है, ऑनलाइन भी अवेलेबल है, बट टेस्ट सीरीज का के बारे में बातचीत मैं बाद में करूंगा, एक बार पूरी डिटेल आपको बाद में बताऊंगा। पहले मैं आपको यह बताता हूं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को टेस्ट सीरीज से कंपेयर कैसे करें। भाई ठीक है, टेस्ट सीरीज तो बहुत है मार्केट के अंदर, लेकिन जरूरी बात यह है, वही बात देखो, वही मैराथन क्लासेज वाली बात है टेस्ट सीरीज के अंदर भी। अगर टेस्ट सीरीज के अंदर ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपकी एग्जाम से रिलेवेंट है, जो पीवाईक्यू आप देख रहे हो, तो पीवाईक्यू आप देख रहे हो किसी भी एग्जाम के, अब मान लो कि आप CET ग्रेजुएशन वाले पीवाईक्यूज देख रहे हो, तो एक तरफ आपके पास क्वेश्चंस तो हैं ही CET ग्रेजुएशन के, तो आप प्रिय बच्चों एक काम करो, साथ साथ पीवाईक्यूज के साथ साथ में आप जो टेस्ट सीरीज दे रहे हो आप उनको बोलो कि हमें एक पेपर दो एक बार, हम चेक करना चाहते हैं। आप वो पेपर चेक करो, टेस्ट सीरीज वाला पेपर है उसको आप पीवाईक्यू से कंपेयर करो। अगर आपको ये दोनों चीजें रिलेवेंट लग रही हैं तब आपको वो टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करनी चाहिए। एक चीज और बताऊं मैं आपको टेस्ट सीरीज की, टेस्ट सीरीज का एक बड़ा नुकसान भी है। देखो जिस चीज का फायदा होता है उस चीज का नुकसान भी होता है। दोनों पक्षों से आप चीजों को, चीजों को देखा करें कि इसका फायदा यह है तो इसका नुकसान क्या हो सकता है, इस बारे में भी आप सोचा करो। देखो अगर कोई आप टेस्ट सीरीज ले रहे हो, ऐसा होता है देखो कई बार, मैं थोड़ा सा बोर्ड इधर से क्लियर कर देता हूं। आप चीजें, आप आज मैं आपको जो चीजें बता रहा हूं इनमें से अगर आप एक भी चीज मिस कर रहे हैं तो फिर बेटा आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, वाकई में कर रहे हैं। हाँ तो क्या बात कर रहा था मैं टेस्ट सीरीज के बारे में।
टेस्ट सीरीज का एक टाइम पीरियड होता है। अब वो टाइम पीरियड बड़ा ही सुव्यवस्थित होना चाहिए, जिसको हम शेड्यूल बोलते हैं ना, कोई शेड्यूल बेस्ड टेस्ट सीरीज होती है। अब चलो शेड्यूल बना हुआ होता है, शेड्यूल बेस्ड टेस्ट सीरीज भी हम ले लेंगे, बट क्या वो शेड्यूल जो बना हुआ है वो आपके लिए कंफर्टेबल है? मान लो कोई ऐसा शेड्यूल है कि आज उसके अंदर टेस्ट हो रहा है, पूरी राजस्थान हिस्ट्री आ रही है उसके अंदर, फिर अगले शेड्यूल टेस्ट के अंदर आपका अगला टेस्ट हो रहा है, उसमें आपकी पूरे राजस्थान की ज्योग्राफी आ रही है, और ये दूसरा टेस्ट और ये वाला जो टेस्ट है इनके बीच में सिर्फ और सिर्फ तीन दिन का गैप है। अब आप सोचोगे यार टेस्ट सीरीज तो खरीद ली, हमारे तो पैसे भी लग गए, अब जैसे तैसे करके कैसे भी करके ये राजस्थान भूगोल तीन दिन में निमेटनी तो पड़ेगी। आप करोगे भाई, बहुत मेहनत करोगे, तीन दिन खींच के पढ़ोगे। देखो दो तरह के स्टूडेंट होते हैं, या तो वो यूं सोचेंगे कि यार लग गए तो लग गए, कोई बात नहीं, जैसे नंबर आएंगे तीन दिन बाद में पेपर में कोई बात नहीं। एक वो स्टूडेंट होते हैं जिनको परवाह होती है कि हाँ हमने पैसे दिए हैं तो यहां भी हम कुछ ना कुछ करेंगे। वो बेचारे बहुत कोशिश करते हैं, वो बहुत पढ़ते हैं, बहुत पढ़ते हैं। वो पूरे राजस्थान ज्योग्राफी को भाई तीन दिन के अंदर अच्छे से कोई पढ़ सकता है क्या? नहीं पढ़ सकता तीन दिन में अच्छे से। तो दो टॉपिक पढ़ सकता है, तीन पढ़ सकता है, चार पढ़ सकता है। वो नदियां पढ़ने लग जाए राजस्थान की, उनकी सहायक नदियां याद नहीं हो उसको तीन दिन में, तो वो सारी मिक्सअप हो जाए। तो जो गलत शेड्यूल होता है किसी भी टेस्ट सीरीज का, वो विद्यार्थी के लिए बहुत बड़ा नुकसान होता है, क्योंकि आप तीन दिन आपने दबा के मेहनत करी है और आप पेपर देने जाओगे, पेपर में आपके अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे, आपका कॉन्फिडेंस तो खत्म, और जहां कॉन्फिडेंस खत्म वहां पूरी मेहनत खत्म, फिर क्या ही मतलब है तैयारी करने का। एक प्रॉपर शेड्यूल के साथ में कोई टेस्ट सीरीज हो तो आप उसे जरूर ज्वाइन करें। सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज ना उठाएं, टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज उठाएं। इस तरह की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें जिनमें देखो मैं थोड़े से कुछ आप कहें तो मैं दो चार ज्योग्राफी के टॉपिक्स लेता हूं, राजस्थान ज्योग्राफी के कोई दो चार टॉपिक लेता हूं। देखिए ध्यान से समझना मेरी बात को, आपके हित में बात कर रहा हूं मैं, आपको कंप्लीट जानकारी दे रहा हूं मैं टेस्ट सीरीज की एक शानदार विशेषता की। अगर ऐसी टेस्ट सीरीज आपको मिले और उस टेस्ट टेस्ट सीरीज के जो क्वेश्चंस हैं वो पीवाईक्यू से मेल खाते हो, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं उनसे मेल खाते हो, और टेस्ट सीरीज का शेड्यूल जो मैं लिख रहा हूं कुछ इस प्रकार से हो, तो आप वो टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करें। देखिए शेड्यूल मैं थोड़ा सा आपको बताता हूं। जैसे एक इसमें टॉपिक लिख रहा हूं मैं, वन्य जीव अभयारण्य। मैंने एक टॉपिक लिख दिया राजस्थान भूगोल का। अब मैं यहां पे एक टॉपिक लिखता हूं इतिहास का। इतिहास का मैं एक टॉपिक लिखता हूं यहां पे, बीकानेर राजवंश। अब मैं एक कल्चर का टॉपिक लिखता हूं, आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक लिखता हूं, वेशभूषा व आभूषण। ये मैंने कल्चर का टॉपिक लिख दिया। फिर चलो करंट अफेयर्स का भी लिखता हूं मैं एक टॉपिक। इस प्रकार से मान लो कोई भी है आपके करंट अफेयर्स का लिख रहा हूं मैं, मैंने इसमें लिख दिया फरवरी खेलकूद विशेष, मतलब फरवरी का जो करंट है उसमें खेलकूद विशेष के अंदर क्या-क्या चीजें हुई हैं, कौन-कौन से खेल में कौन-कौन विनर रहे हैं, इस तरह की जो चीजें हैं वो सारी की सारी, है ना। चलो मैं ये दो चार सब्जेक्ट लेके आपको मैं समझाने का प्रयास करता हूं। I hope आप बातें समझने का प्रयास जरूर करोगे। देखिए जैसे आपको ये पोर्शन दे दिया, अब आपके टेस्ट के अंदर आपको एक गैप दिया है, मान लो आपको पांच दिन का गैप दिया है कि आपके पास पांच दिन का समय है और पांच दिन बाद में आपके ये टॉपिक हैं और इनके आपके टेस्ट होंगे। मान लो कोई एक टॉपिक आपको और दे दिया, मैथमेटिक्स का दे दिया, कोई भी मैथ्स का दे दिया, मैथ्स का टॉपिक दे दिया आपको, एवरेज औसत वाला टॉपिक आपको मैथ्स का भी दे दिया। चलिए अब आपको बीच में दे, दिया गया है पांच दिन का समय। यहां पर मैंने सिर्फ पांच सब्जेक्ट लिखे हुए हैं, आप इन पांच की जगह दस सब्जेक्ट लिख लें जो CET ग्रेजुएशन के अंदर है। अब आपको यह पता लग जाएगा कि पांच दिन बाद में अपना एक पेपर है, इसका मतलब दस अपने पास में सब्जेक्ट हैं और हर सब्जेक्ट से एक एक टॉपिक है, मतलब दस अपने पास टॉपिक हैं। इसका मतलब आपकी एक स्ट्रेटेजी यही बन जाएगी कि एक दिन के अंदर कैसे भी करके मुझे दो टॉपिक बहुत अच्छे से तैयार करने हैं। वहां बच्चा क्लियर हो जाएगा एकदम से कि मुझे एक टॉपिक यहां से लेना है आज के दिन और एक मुझे खेलकूद के बारे में पढ़ना है। ये दोनों चीज मैं आज ही निपटा के साइड में रख दूंगा, फिर मैं अगले दिन इतिहास और मैथमेटिक्स करता हूं। इस तरह से जब वो तैयारी करते हैं, चलो ठीक है, पांच दिन आपने तैयारी की, आपने पेपर भी दे दिया, टेस्ट सीरीज भी दे दी, आपने स्कोर भी किया, मान लो तीन सौ नंबर का वो पेपर था आपका और तीन सौ में से आप नंबर लेके आ गए कितने भाई, एक सौ अस्सी नंबर। तीन सौ में से मान लो आपके एक सौ अस्सी नंबर आ गए।
अब आपके जो गलत सवाल हुए हैं, चलो कुछ सवाल ऐसे हैं जो आप करते ही नहीं है कि ये हमसे नहीं होगा। वैसे तो आप नेगेटिव मार्किंग है नहीं इसमें, बट फिर भी मुझे पता है वो विद्यार्थी कुछ करते ही नहीं है, हम नहीं कर रहे इनको, मत करो, कोई बात नहीं। लेकिन जिन क्वेश्चंस को आप नहीं कर रहे हैं, क्या वो क्वेश्चंस आप घर पे जाके अपनी नोटबुक की हेल्प से कर रहे हो? अगर नहीं कर रहे हो तो करना स्टार्ट कर दो, वरना टेस्ट सीरीज मत लो, वरना उन चीजों का कोई फायदा नहीं है। ना टेस्ट सीरीज का फायदा है, फिर ना मैराथन का फायदा है, फिर ना नोट्स बनाने का फायदा है, ना नोट्स पढ़ने का फायदा है, कहीं कोई फायदा नहीं है। क्योंकि आपको किसी को दिखानी नहीं है कि मैंने टेस्ट सीरीज ले रखी है। बोर्ड के अध्यक्ष साहब को आप दिखा दोगे मैंने टेस्ट सीरीज ले रखी है, मैंने 5 प्रकार के रंग बिरंगे पेन से अपने नोट्स बना रखे हैं, तो इस तरह का जो मटेरियल होता है उससे थोड़ी ना सिलेक्शन होता है भाई। ऐसे थोड़ी है वो बोर्ड के मेंबर हैं वो आके बोलेंगे भाई इसको, इसको सिलेक्शन दे दो, इसको तो तुरंत पटवारी बना दो और जहां कहे वहां इसको पोस्टिंग दे दो, क्योंकि इसकी राइटिंग बड़ी सुंदर है और इसने टेस्ट सीरीज पे काफी पैसे भी खर्च किए हैं, तो इसको तो बना ही दो। तो ऐसा कुछ नहीं होता। स्वयं का मूल्यांकन जो है वो बहुत जरूरी है। आपको हर 5 दिन, 6 दिन, 7 दिन के बाद में मूल्यांकन करने का अवसर मिल रहा है, तो आप अपना मूल्यांकन जरूर करें और उसी के आधार पर आप आगे बढ़ें। वही चीजें आपके मार्क्स बढ़ाएंगे। यही है मार्क्स बढ़ाने का तरीका। फालतू का ऐसे आप देख रहे हो कहीं फालतू का शोर शराबा हो रहा है, ऐसे मार्क्स बढ़ा लो, वैसे मार्क्स बढ़ा लो, ऐसे मार्क्स नहीं बढ़ते हैं। आपको कोई 5 मिनट आके मोटिवेट करके चला जाएगा, एक बार आपका खून खोल जाएगा, शाम तक ठंडा भी हो जाएगा, मुझे पता है, सब पता है अच्छे से। 2 दिन गर्म रहेगा, 3 दिन गर्म रहेगा, मुझे लगता है एक बार लाइब्रेरी भी ज्वाइन कर लोगे, 1000-1500 वहां भी दे दोगे, क्या वो तो कुछ ही हो जाओ, 60 दिनों के लिए मैं मरना कर दूं। लेकिन अब आपको ऐसे नहीं करना है। अब देखो प्रिय विद्यार्थियों, अब 60 दिन का समय है और दिमाग से काम लेना है। आप किसी भी चीज की तरफ मत देखो, आप सिर्फ एक चीज देखना कि क्या आप जो कर रहे हैं उससे आपको फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। आप अगर कोई टेस्ट सीरीज दे रहे हो तो उससे आपको फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। आप जो चीज पढ़ रहे हो वो चीज आपको याद हो रही है कि नहीं हो रही है। आप कोई मैराथन क्लास ले रहे हो तो उस मैराथन क्लास में आपको कुछ ऐसी चीजें सिखाई जा रही हैं क्या जो आप पहले कभी नहीं सीख पाए थे और अब आप सीख पा रहे हैं। अगर आप इन सब चीजों पे गौर कर रहे हैं तो 100% आप ग्रो कर रहे हैं। वेरी वेरी कॉन्ग्रेचुलेशंस, जल्दी ही फिर आपको नौकरी मिल जाएगी। टाइम पास से थोड़ा सा दूर रहें। जिंदगी में मनोरंजन बहुत जरूरी है, मैं भी मानता हूं। बिना हंसी खुशी के फिर जिंदगी एकदम नरक जैसी हो जाती है, इसलिए हंसना खेलना भी जरूरी है, लेकिन इस कीमती समय को सिर्फ हंसने और खेलने में ही जाया ना करें। आपकी टेस्ट सीरीज एक तो आपकी टेस्ट सीरीज की बात कर ली मैंने, एक रिवाइज आपको किस प्रकार से चीजें करनी है इसके बारे में मैंने बातचीत कर ली, टेस्ट सीरीज के बारे में बात हो गई, रिवीजन के बारे में बात हो गई, मैराथन क्लासेस के बारे में बात हो गई अपनी। अब मैं आपको एक चीज और बताता हूं, अच्छी सी बहुत शानदार चीज बताता हूं आपको। एक कुछ टॉपिक होते हैं, उनका जब नाम पढ़ते हैं ना कि इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर इस नाम से एक टॉपिक है, जब आप उस टॉपिक का नाम पढ़ते हो तभी हो जाता है ये नहीं हो। तो अगर कभी भी आपके साथ ऐसा होता है, आप किसी टॉपिक का नाम पढ़ते हैं और ऐसे वाली फीलिंग आती है नहीं हो रहा, तो फिर आपको क्या करना है, उसको पढ़ना ही मत, क्योंकि अगर आप उसको पढ़ोगे भी वो आपको याद नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा, कितनी भी कोशिश कर लेना। एक तो यह बात होगी टॉपिक की। फिर एक और टॉपिक की मैं बातचीत करता हूं। एक ऐसा टॉपिक है जिसे देखते ही आपका मन यूं करता है कि देखते हैं इसमें चीज क्या है। हालांकि नाम तो अटपटा लगता है आपको, लेकिन यूं लगता है देख तो लेते हैं इसमें चीज क्या है। अगर इस चीज को आप सकारात्मकता के साथ में पढ़ते हो, यहां से कुछ ग्रहण करने के औचित्य से पढ़ते हो, तो ये टॉपिक आपके बहुत शानदार तैयार हो जाएगा। और फिर एक टॉपिक आता है आपके सबका फेवरेट टॉपिक, जिसका नाम सुनते ही और फिर आपको यूं हो जाता वाह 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 ये टॉपिक आ गया, इसमें से तो अब सर जो भी बात बोलेंगे मैं इसका सबसे पहले आंसर करूंगा या करूंगी। ये कॉन्फिडेंस, शानदार कॉन्फिडेंस वाले ये टॉपिक आपके जो फेवरेट टॉपिक होते हैं, अब सभी के अलग अलग होते हैं भाई, मुझे नहीं पता किसका कौन सा फेवरेट टॉपिक है। पुराने पेपर की मैंने बात की आपके साथ में, टेस्ट सीरीज की मैंने बात की आपके सामने, ओल्ड पेपर्स की बात हो गई, टेस्ट सीरीज की बात हो गई, रिवीजन की बात हो गई, मैराथन क्लासेस की बात हो गई, शॉर्ट नोट्स टाइप कुछ है अगर आपके पास में, शॉर्ट नोट्स या फिर ई बुक्स जिसे आप जो भी कहते हैं, ये चीजें देखो, ये चीजें आपको कंप्लीट सारी की सारी चीजें आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके मार्क्स इंक्रीज करने के औचित्य से Himalaya Edu Hub ने बड़ी मेहनत से आपके लिए चीजें तैयार की हैं। ये सारी चीजें आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं, जिसमें आपकी लाइव क्लासेस हैं, जितनी भी लाइव क्लासेस हैं आपकी वो सारी की सारी ऐप के ऊपर फ्री हैं। आप उनमें एनरोल हो जाओ। एक अगस्त तक का आपके पास समय है, एक अगस्त तक कोई पैसा नहीं लिया जा रहा आपसे।
इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको ऐप की लिंक मिल जाएगी। एक अगस्त तक फ्री है, फ्री है, फ्री। सीईटी कंप्लीट जो फाउंडेशन बैच चल रहा है, चाहे वो टेन प्लस टू का स्टूडेंट हो चाहे वो ग्रेजुएशन का हो, आप जो बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, दोनों बैच बने हुए हैं, आप उनमें स्वयं को ज्वाइन के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो आप वो बैच ज्वाइन कर लोगे फ्री ऑफ कॉस्ट। वो तो हो गई आपकी complete live classes, complete syllabus के हिसाब से। भाई वो जो कोई नया विद्यार्थी है जिसने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, उसके लिए वो क्लासें बड़ी उपयोगी हैं। और जो पुराने विद्यार्थी हैं वो एक बार उन क्लासेस को देखेंगे जरूर, क्योंकि वही मुद्दा आता है रिवीजन का। पुराने विद्यार्थी जिन्होंने पहले से कहीं से चीजें पढ़ी हुई हैं और वो चीजें उनके लिए प्रोडक्टिव हैं, तो पुराने विद्यार्थी तो उन्हीं पे ध्यान देंगे। लेकिन जो विद्यार्थी हैं, कुछ ऐसे भी पुराने विद्यार्थी होते हैं जिन्होंने चीजें पढ़ी हुई होती हैं, लेकिन कुछ समय बाद उनको यूं समझ में आता है कि यार अपने जो चीजें पढ़ी हैं, अपने को जो नोट्स दिए गए हैं, जो बुकलेट मिली है, वो सारी की सारी तो व्यर्थ है, वहां से तो क्वेश्चन ही नहीं आता, ये तो एग्जाम से रिलेवेंट चीजें तो हमने पढ़ी नहीं। तो वो विद्यार्थी ये क्लासेस जरूर लेंगे। ये क्लासेस आपके लिए कंप्लीटली बहुत ही प्रोडक्टिव क्लासेस हैं, आपके मार्क्स डेफिनेटली यहां से बढ़ेंगे, एज इट इज क्लासेस से क्वेश्चन आपके पढ़ेंगे। दूसरी चीज, ये तो लाइव क्लासेस की मैंने बातचीत कर ली, एक बात मैं करूंगा मैराथन क्लासेस की। देखो मैराथन क्लासेस जो हैं ये आपके लिए टॉपिक वाइज लेके आई जाएंगे, हमारे इसी चैनल के ऊपर आपके लिए टॉपिक वाइज लेके आई जाएंगे। ऐसे नहीं कि कंप्लीट मैराथन क्लासेस एक क्लास के अंदर पूरा इतिहास, एक क्लास में पूरी ज्योग्राफी, एक एक क्लास में ज्योग्राफी इतिहास कभी होता है क्या यार? समझने की बात आप खुद बताओ। अब यूं तो कहने को तो एक क्लास में भले ही पूरा दु-, पूरी दुनिया करा दो, लेकिन सोचने वाली बात है एक क्लास में सब चीजें पॉसिबल नहीं होती। तो आपकी मैराथन क्लास कुछ इस टाइप से लेके आई जाएगी, जैसे कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जहां से क्वेश्चन आते ही आते हैं, चाहे आदमी कुछ भी कर ले, वहां से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएंगे। जैसे आप मान लो पॉलिटी से उठाओ तो आयोग वाले क्वेश्चन हैं, राज्यपाल है, मूल अधिकार है, वहां से आते हैं। तो इस तरह की जो क्लासेज होंगी, जैसे आपकी कोई एक मैराथन क्लास हम शेड्यूल कर देंगे, आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। जब भी मैराथन क्लास लाइव स्टार्ट होगी आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। आपकी सीईटी की एग्जाम से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है सारी की सारी मैराथन क्लासेस। आप हमारी ऐप डाउनलोड करोगे, ऐप के ऊपर आपको ये कोर्स तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में आपको सारे के सारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर हैं, सीईटी चाहे वो ग्रेजुएशन हो चाहे टेन प्लस टू हो, सारे के सारे ओल्ड क्वेश्चन पेपर आपको completely free of cost available है। आपके लिए टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, वहां पे आप टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं। टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज है, कंप्लीट शेड्यूल है एक टेस्ट सीरीज का, आप उस शेड्यूल के अकॉर्डिंग ही पढ़ें और टॉपिक वाइज इस टेस्ट सीरीज को अच्छे से तैयार कर लें। अगर आपने इस टेस्ट सीरीज को भी अच्छे से तैयार कर लिया और पुराने क्वेश्चन पेपर आपने सोल्व कर लिए तो आपके आराम से दो सौ तीस चालीस से ऊपर नंबर आ जाएंगे आपके आराम से।
तो इन चीजों को तो आप ढंग से तैयार कर ही लें, ऐप आप डाउनलोड कर लें, चीजें आप रिवाइज करें, टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करें, पुराने क्वेश्चन पेपर जो है वो जरूर देखें। देखो पुराने क्वेश्चन पेपर देखोगे तो आपको ये चीज पता लगेगी कि यहाँ से क्वेश्चन आ रहा है और यहाँ से क्वेश्चन नहीं आ रहा। फिर आपको कई चीजें यूं भी पता लगेंगे, अच्छा मैं इतने दिन से ये चीज पढ़ रहा हूं लेकिन यहाँ से तो क्वेश्चन ही नहीं आ रहा है कि नहीं। तो ऐसे अपने को समय खराब नहीं करना है। 60 दिन है, एक एक दिन, एक एक घंटा, एक एक मिनट हमारे लिए बहुत जरूरी है, इसलिए एक मिनट भी हम गंवाएंगे नहीं। तो दोस्तों लग जाओ तैयारी के, डिस्क्रिप्शन में ऐप की आपको लिंक मिल जाएगी, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। समय समय पर मैं आपसे मिलता रहूंगा इसी तरह के वीडियोस के साथ में, कुछ मैराथन क्लासेस के साथ में, कुछ शानदार टॉपिक्स के साथ में। तो जल्दी ही मिलते हैं अगले अपने वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।